जी हाँ बच्चों, आप हमारे चैनल पर जीत सकते हो स्मार्ट वॉच और कैसे जीत सकते हो इसके बारे में बताएंगे आगे वीडियो में, तो पूरी वीडियो को जरूर देखिएगा और कहीं भी स्किप मत करिएगा। देखिए बच्चों, ये जो है worksheet है SCERT की, जो कि पठन अभियान यानी कि readingcampaign की है, गतिविधि पत्रक आपकी है और गतिविधि पत्रक यानी activitysheet संख्या 21 है और ये कक्षा 6 की है। और आज की डेट क्या है? आज की डेट है 10/2/2022। यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है और इसे स्टार्ट करने से पहले बता दूं आपके मुद्दे की बात और उसके बारे में और भी चीज़ें आगे जानेंगे। मुद्दे की बात यह है कि अगर आप हमारे चैनल को लाइक करते हो, चैनल को सब्सक्राइब करते हो, फुल वीडियो को वॉच करके क्या करते हो, हमारी वीडियोस को लाइक करते हो और कमेंट करते हो और साथ ही साथ इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करते हो, तो आप सभी के में से कोई 3 बच्चे वीकली विनर और कोई 3 बच्चे मंथली विनर बनेंगे और मंथली विनर में है प्राइस स्मार्ट वॉच। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। तो चलिए देखते हैं क्या दिया गया है। कहा गया है कहानी कछुआ और खरगोश। एक खरगोश और एक कछुआ से गहरी मित्रता थी। वह साथ में साथ घूमते थे, खेलते थे और हमेशा एक दूसरे की मदद करते थे। एक बार खेल खेल में दोनों ने दौड़ प्रतियोगिता करने की सोची। ठीक है, तो दौड़ प्रतियोगिता करने की सोची किसने? कछुए ने, ठीक है, और खरगोश ने। उनको बरगद के पेड़ तक पहुंचना था। वह पेड़ वहां से कुछ ही दूरी के एक गांव में ठीक बाहर था। या निश्चित हुआ निश्चित हुआ कि जो वहां पहले पहुंचेगा वही विजेता कहलाएगा। दौड़ शुरू हुई। खरगोश तो खूब तेजी दौड़ता था, छलांग उछल उछल कर चलता था, बड़ी तेजी से आगे निकल गया। कछुआ अपनी आदत के अनुसार चल रहा था, एकदम धीरे धीरे। कुछ देर दौड़ने के बाद कछुए खरगोश ने पीछे मुड़कर देखा तो उसे कछुआ दूर दूर तक नहीं दिखाई दिया। पास में ही एक ऊंचा घना पेड़ था। धीमी धीमी हवा चल रही थी। खरगोश ने सोचा कि कछुआ थोड़ा सुस्त आ, सोचा कि थोड़ा सुस्ती ले लेता हूँ, फिर जल्दी से आगे बढ़ जाऊँगा। यानी कि खरगोश ने सोचा थोड़ा आराम कर लेता हूँ फिर आगे बढ़ जाऊँगा। कछुआ को तो यहाँ तक पहुँचने में भी देर लगेगी, यह सोचकर वह पेड़ के नीचे लेट गया और ठंडी हवा से उसे झटपट सुला दिया।
उधर कछुआ धीरे धीरे पेड़ की ओर बढ़ता जा रहा था। खरगोश काफ़ी देर तक सोता रहा। जैसा जैसे ही उसकी आंख खुली वह बरगद की पेड़ की ओर भागा। वहां पहुंचकर उसने देखा कछुआ तो पहले ही वहां पहुंच गया। इस तरह से धीरे धीरे ही सही पर लगातार चलकर कछुए ने प्रतियोगिता जीत ली। तो यहाँ से हमें सीख क्या मिलती है बच्चों? यहाँ से सीख ये मिलती है कि कभी भी जोश में आकर आपको किसी भी काम को एकदम से नहीं स्टार्ट करना चाहिए, बल्कि धीरे धीरे करना चाहिए, क्योंकि जोश आपका जो है वो आपको डाउन कर देगा, आपको धीमा कर देगा कुछ देर के बाद। पर अगर आप उसी कार्य को धीरे धीरे मन लगा कर करोगे तो आप निरंतर उस कार्य में अपने गोल की तरफ आगे बढ़ते चले जाओगे और अपने लक्ष्य को प्राप्त करोगे। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। इस कहानी को कुछ अच्छी तरह पढ़कर अपने परिवार के सदस्यों को सुनाएं और कठिन शब्दों की सूची बनाकर उनका उचित उच्चारण कीजिए। आपको करना क्या है देखिए मैं बताता हूँ। पहले तो आपको एक ऑडियो रिकॉर्ड करनी है। इस ऑडियो में आप अपना नेम वगैरह बताकर आप इस कहानी को पढ़ोगे, पूरी पूरी कहानी को भावों के साथ पढ़ोगे और उसे पढ़ने के बाद अपने स्कूल के ग्रुप में सेंड कर दोगे मैम के पास। इसके बाद आपको अपनी कॉपी में इस प्रश्न को लिखना है और लिखना है कठिन शब्दों की सूची बनाएं और उनका उचित उच्चारण कीजिए। तो देखिए मैं कठिन शब्द आपको बताता हूँ, जैसे कुछ आपको प्रतियोगिता नहीं पढ़ पाए होंगे कुछ लोग, ठीक है। उसके बाद मान लीजिए कोई कोई धीरे धीरे भी नहीं पढ़ पाता है, ठीक है। प्रतियोगिता हो गया, धीरे धीरे हो गया, जिनको मैं बना रहा हूँ उनको आप लिख लीजिएगा अपनी कॉपी में, झटपट आप लिख लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद क्या लिखेंगे, प्रतियोगिता हो गया, धीरे धीरे हो गया। ये प्रश्न नंबर एक में आपको सूची जो बनानी है शब्दों की उसमें लिखना है, ठीक है। इसका अर्थ नहीं लिखना है, जैसे पहले अर्थ भी देते थे वो नहीं लिखना है। इसके बाद प्रतियोगिता हो गया, धीरे धीरे हो गया, ठीक है। इसके बाद क्या है आपका, आप धीमे धीमे भी लिख सकते हो, ठीक है। और क्या हो जाएगा, मुड़कर ये लिख देना, आदत लिख देना उसमें, ठीक है। और आदत के बाद देखिए कुछ लोग निश्चित नहीं पढ़ पाए होंगे, ठीक है, कहलाएगा ये भी नहीं पढ़ पाए होंगे बहुत से लोग, ठीक है। तो जो चीज़ें आप नहीं पढ़ पा रहे उनको लिख दोगे अपनी कॉपी में, ठीक है। तो ये जो है प्रश्न नंबर एक का उत्तर हो जाएगा, जितने मैंने बताए हैं उसको ज़रूर लिख लीजिएगा। इसके बाद कहानी में धीमी धीमी हवा चल रही है, क्या हवा चलने की आवाज़ को आप महसूस कर पाए? अगर धीमी धीमी हवा चल रही है तो इसकी आवाज़ को आप महसूस कर पाए? आपको कैसे पता चलता है कि हवा चल रही है? वाक्य में लिखिए। तो चलिए इसका उत्तर जो है मैं आपको लिखकर दिखाता हूँ।
तो बच्चों इस प्रश्न का उत्तर आप लिख लीजिए, इसका आंसर क्या हो जाएगा? जी हाँ, हम हवा चलने की आवाज़ को महसूस कर पाते हैं। कभी-कभी वह तेज तो कभी-कभी धीरे से चलती है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है और उसका उत्तर क्या है। तो बच्चों अगला प्रश्न क्या है आपका, प्रश्न नंबर तीन। आप अपने माता-पिता के साथ बाजार जाते हैं, वहाँ पर किस तरीके की आवाज़ सुनते हैं, वह आवाज़ें कैसी लगती हैं और इसके बारे में दो तीन वाक्य लिखिए। तो जब माता-पिता के साथ आप क्या करते हैं, बाजार जाते हैं, तो वहाँ आवाज़ें आपको कैसी लगती हैं, कैसे सुनाई देती हैं, इसके बारे में आपको लिखना है। तो चलिए इसका उत्तर जो है मैं आपको लिख कर दिखाता हूँ। तो बेटा इस प्रश्न का उत्तर लिख लीजिए। जब आप अपने मापा मम्मी पापा के साथ या माता पिता के साथ बाजार जाते हैं तो आपको कैसी आवाज़ें सुनाई देती हैं, तो उसमें लिखिएगा जी हाँ, मैं अपने माता पिता के साथ बाजार जाता हूँ तो मुझे वहाँ कई आवाज़ें सुनाई पड़ती हैं, जैसे कि सब्जी ले लो, गाड़ी आदि की, और ये आवाज़ें कभी तेज़ और कभी धीमी होती हैं। तो आप इनको क्या करिएगा, उत्तर के रूप में लिख लीजिए। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बेटा अगला प्रश्न क्या है, इस कहानी में धीमे धीमे, धीरे धीरे जैसे शब्द से जोड़ा जोड़े का प्रयोग किया गया है। इस प्रकार के शब्दों के जोड़े का प्रयोग भाषा में सुंदरता आती है। ठीक है, जैसे इन्हें धीमे धीमे हो गया, धीरे धीरे हो गया, खाते खाते हो गया, तेज तेज हो गया। तो आपने कहीं किन्हीं पांच शब्द ऐसे जोड़े बनाकर लिखिए। आपको भी क्या करना है, पांच शब्द लिखना है जोड़े बनाकर। ठीक है, तो चलिए मैं आपको वो पांच शब्द लिखवा देता हूँ जोड़े बनाकर। ठीक है, तो बच्चों इस प्रश्न का उत्तर आप लिख लीजिए। खाते खाते, सोते सोते, रोते रोते, बार बार, एक एक। ठीक है, तो इसे उत्तर के रूप में लिख लीजिएगा बेटा। क्या बोला, खाते खाते। ठीक है, क्या क्या लिखना है आपको, देखिए लिखना है खाते खाते, सोते सोते, रोते रोते, बार बार, एक एक। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो आगे आपकी कार्यपत्रिका क्या होती है, यहीं समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। धन्यवाद प्यारे बच्चों।